हाय गाइस, तो अब हम एक नया प्लेलिस्ट स्टार्ट करने वाले हैं greedy. ठीक है, greedy अप्रोच पे क्वेश्चंस होंगे और आज हम greedy अप्रोच का पहला क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन का नाम है bag of tokens. Leetcode number 948 है, मीडियम लेवल का क्वेश्चन है। Okay, and it has been asked by Google. So ये क्वेश्चन का पहले इनपुट और आउटपुट देख लेते हैं, ठीक है, और क्वेश्चन को समझते हैं कि ये क्या कहना चाह रहा है। ठीक है, तो इस एग्जांपल से समझते हैं। देखो, आपको कुछ tokens दिए रहेंगे, ठीक है, और आपको पावर दिया रहेगा कि आपका करंट पावर इतना है, ठीक है, और इनिशियली आपका स्कोर, स्कोर जो है वो ज़ीरो है, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि आपको अपना स्कोर मैक्सिमाइज करना है, मैक्सिमम से मैक्सिमम स्कोर जितना आप ऑब्टेन कर सकते हो वो करना है, ठीक है। बट क्वेश्चन ये आता है कि भाई स्कोर मैक्सिमाइज करना है, बट स्कोर ऑब्टेन कैसे करेंगे, ठीक है, स्कोर बनाएंगे कैसे। तो उसके लिए दो चीज़ें बता रखी है क्वेश्चन में। पहला कि अगर आपका पावर, मतलब करेंटली आपका पावर जितना है, ठीक है, अगर आपका पावर वो greater than equal to token, ठीक है, token की कोई भी वैल्यू मान के चल लेते हैं, अगर आपका power greater than equal to token I है, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हो, आप उस पावर को यूज़ करके अपना एक स्कोर बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो आपके पावर में कितना घट जाएगा, पावर में माइनस हो जाएगा token आई, ठीक है, एंड आपका स्कोर एक से बढ़ जाएगा, score plus is equal to one हो जाएगा, ठीक है। ये एक तरीका हो गया स्कोर बढ़ाने का, ठीक है। और दूसरा क्या है कि अगर आपका स्कोर जो है वो greater than equal to one, मतलब ज़ीरो नहीं होना चाहिए, ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए। अगर आपका स्कोर कम से कम एक या उससे ज़्यादा है तो आप क्या कर सकते हो ना कि आप अपने पावर को बढ़ा सकते हो, ठीक है। पावर बढ़ाओगे फिर बाद में फ्यूचर में उसी पावर को यूज़ कर लेना स्कोर बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो आपको पावर बढ़ाने का भी स्कोप दे रखा है। तो आप क्या करोगे, पावर में प्लस कर दोगे token आई को, चलो ठीक है कर लिया, और लेकिन आपको स्कोर एक घटाना पड़ेगा, score minus is equal to one, ठीक है। तो ये दो चीज़ है। अगर आपके पास पावर इतना है कि आप किसी token पे खर्च कर सको तो ठीक है, पावर खर्च कर दो यहाँ पर token के जितने वैल्यू उतना, आपको एक स्कोर बढ़ जाएगा, है ना, आपका स्कोर प्लस वन हो जाएगा। और अगर स्कोर कम और आपके पास पावर है ही नहीं तो आपको पावर चाहिए होगा, थोड़ा सा पावर चाहिए होगा ना, तभी तो स्कोर बढ़ा पाओगे यहाँ पर इसको यूज़ करके। तो पावर अगर ज़ीरो है तो स्कोर यूज़ कर सकते हो, है ना, स्कोर you score को बढ़ा सकते हो आप, तो पावर में आपकी बढ़ोतरी हो जाएगी, power plus is equal to token I, लेकिन score minus is equal to one हो जाएगा, है ना, स्कोर में एक घट घट जाएगा। ये दो चीज़ें हैं। तो आपको ये दो ही ऑपरेशन करना है, ठीक है, ये दो ही ऑपरेशन करना है और आपको अपना पावर जो है, स्कोर जो है, सॉरी, ये आपका स्कोर है, इसको मैक्सिमाइज करना है, ठीक है। तो देखते हैं इस एग्जाम्पल को फिर से। हमारा एग्जाम्पल यही था ना, ये हमारे tokens दे रखे थे, ठीक है, ये tokens दे रखा था और यहाँ मेरा पावर है 200, ठीक है, और मेरा इनिशियल स्कोर जो है वो ज़ीरो है, है ना। इसी को मुझे मैक्सिमाइज़ करना है और आपको दो चीज़ें ही आप कर सकते हो। पहला कि पावर को आप गवा कर स्कोर बढ़ा सकते हो, ठीक है, बट आपके पास पावर उतना होना भी चाहिए, राइट, कि आप टोकन कम से कम जो टोकन के बराबर होना चाहिए पावर, ठीक है। अगर एकदम कम पावर है तो आप टोकन ख़रीद ही नहीं पाओगे, राइट। तो पावर गवा कर आप स्कोर प्लस प्लस करोगे, या फिर आप क्या कर सकते हो, स्कोर गवा कर, तो स्कोर कब गवाओगे, कम से कम एक स्कोर तो होना चाहिए ना, greater than equal to one होना चाहिए, greater than zero that is, ठीक है। तो स्कोर गवा कर पावर इंक्रीज करेंगे, यही दो चीज़ आप कर सकते हो, ठीक है, ये सिर्फ ये दो चीज़ें आप कर सकते हो। तो अब देखते हैं कि कैसे हम इसको अप्रोच लेते हैं, ठीक है। अब देखो, आपको तो ये पता है कि आपको अपना स्कोर मैक्सिमाइज करना है, राइट, आपको अपना स्कोर मैक्सिमाइज करना है। तो आप इन दोनों में देखो कौन है जिससे आपका स्कोर बढ़ रहा है। पहला वाला ये रहा यहाँ पर, है ना, स्कोर इसी से बढ़ रहा है ना, ये तो पावर इंक्रीज करने वाला है सेकंड वाला। स्कोर जिससे बढ़ रहा है पहले ग्रीडीली उसको बढ़ाते चलते हैं, जब तक स्कोर बढ़ सकता है तब तक बढ़ाते हैं ना, उसके बाद देखा जाएगा, ठीक है, जब तक स्कोर बढ़ता है बढ़ाते चलते हैं, ठीक है। तो देखते हैं, तो यहाँ पर 100 है, ठीक है, मेरा पावर अभी कितना है भाई, 200 है। तो क्या मैं, मेरे पास पावर 200 है और मुझे टोकन 100 का है, तो मैं ख़रीद सकता हूँ क्या? ख़रीद सकता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, पावर को गंवाऊँगा और स्कोर बढ़ाऊँगा। तो पावर मेरा 200 था ना, तो पावर फिर कितना हो जाएगा, 200 माइनस टोकन की वैल्यू क्या है, 100 है, तो 100 हो जाएगा पावर, और मेरा स्कोर कितना हो जाएगा, प्लस प्लस स्कोर हो जाएगा 1। चलो ठीक है, अब आते हैं यहाँ पर, ठीक है, मेरा पावर है 100, मेरा स्कोर है 1, ठीक है, पावर तो 100 है तो मैं टोकन 200 का नहीं खरीद सकता, ठीक है, बट आपको इतना तो पता है कि चलो मैंने मैक्सिमम स्कोर 1 बना रखा था, तो मैक्सिमम स्कोर को साइड में रख लेते हैं कि हाँ एक मैक्सिमम स्कोर 1 ऑब्टेन तो किया जा सकता है। अब आगे देखते हैं, पावर 100 है और टोकन 200 है ना, टोकन 200 है तो नहीं खरीद सकते हैं, तो मैं क्या करूँगा, पावर को गंवाने की को-, ग-, गंवा, स्कोर गंवाऊंगा और पावर इंक्रीज करने की कोशिश करूँगा।
ठीक है। तो पावर आप इंक्रीज करोगे तो ये 200 वाला करना चाहोगे कि ये 400 वाला करना चाहोगे, क्योंकि ये अब क्या है, स्कोर को गवा रहे हो, ठीक है। तो स्कोर में एक, अ, स्कोर माइनस वन करेंगे तो आप 200 चाहोगे कि 400 चाहोगे? ऑब्वियस आप 400 चाहोगे ना, तो क्यों आप छोटे, छोटे वाले पे पै-, पैसा वेस्ट करोगे? आप 400 पावर लो ना स्कोर को गवा के, मतलब अभी हम ये ऑप्ट कर रहे हैं, स्कोर गवा कर पावर इंक्रीज कर रहे हैं, तो स्कोर मुझे 400 प्लस मिलेंगे, ठीक है। तो कितना हो जाएगा मेरा, प्लस 400, मेरा पावर हो गया 500, हाँ, लेकिन मेरा स्कोर हो गया minus one, that is zero. कोई बात नहीं, स्कोर ज़ीरो हो गया, बट इतना तो मैंने स्टोर कर रखा ना कि भाई एक मैक्स स्कोर 1 तो कर ही सकते हो, चलो ठीक है, ठीक है। अब देखते हैं, पावर 500 है, वी आर वेरी हैप्पी, देखते हैं क्या क्या कर सकते हैं अब हम। अब देखते हैं यहाँ पर फिर से इस पे आते हैं, ठीक है, ये तो हम कर चुके हैं, इसका काम ख़त्म। अब आते हैं 200 पे। मेरे पास पावर 500 है, चलो सही है, ये है 200 का, मैं तो ख़रीद सकता हूँ, तो पावर को मैंने, तो इस टोकन को मैंने ख़रीद लिया, तो 500 में से 200 घट के कितने हो जाएंगे, 300, और मेरा स्कोर पावर गवा दिया मैंने, स्कोर प्लस प्लस हो जाएगा, तो स्कोर कितना हो जाएगा, प्लस वन, दैट इज़ मेरा स्कोर 1 हो गया, ठीक है। इसको इरेज कर लेते हैं यहाँ पर जो है, ताकि अच्छे से लिख सकें। अभी पावर 300 हो गया है, स्कोर 1 हो चुका है ना, इसको इरेज करके वापस से फ्रेश लिख देते हैं। पावर 300 हो गया था, स्कोर 1 हो गया था, और हमने इस 200 को भी यूटिलाइज कर लिया था, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं, इसको हटा देते हैं, इसको भी हटा देते हैं। चलो बचा एक ही, अब इसी को यूज़ करना है, देखते हैं। पावर 300 है, ठीक है, और मेरा टोकन भी 300 का है, तो मैं ग्रीडीली क्या करूँगा, मैं पावर गवा कर स्कोर बढ़ा दूंगा भैया, ठीक है। तो मैं माइनस टोकन की वैल्यू घटा दिया, ज़ीरो हो गया, मतलब इसको भी यूज़ कर लिया, और स्कोर प्लस प्लस करूँगा तो score plus one is equal to two हो जाएगा, यानी कि मैक्सिमम स्कोर मुझे 2 तो पक्का मिल सकता, तो मैं मैक्सिमम स्कोर को अपडेट कर दिया मैंने। देखो अब सारे tokens यूज़ कर लिए हैं, राइट, और मेरा मैक्सिमम स्कोर क्या निकला, 2, है ना, मैक्सिमम स्कोर 2 निकला, वही मेरा आंसर था, याद करो मैक्सिमम स्कोर 2 था मेरा आंसर, ठीक है। तो इतना जो मैंने समझाया इसका, इससे आपको कुछ चीज़ें तो पक्का पता चल गया होगा। पहला कि भाई मैं हर बार पहले तो यही चेक करूँगा कि भाई पावर गंवा सकते हैं क्या, ठीक है, क्या मैं पावर गंवा सकता हूँ, तो क्योंकि मुझे ग्रेडिली स्कोर को बढ़ाना है। अगर नहीं गंवा सकते हैं तो स्कोर गंवा लेंगे, लेकिन स्कोर गंवाने से पहले ये भी तो चेक करना होगा कि भाई तेरे पास स्कोर है कि नहीं। स्कोर कम से कम greater than equal, greater than equal to 1 होना चाहिए, that is score should be greater than 0।
ठीक है। और अगर ग्रेटर देन ज़ीरो है तो पावर को इंक्रीज़ करेंगे स्कोर गवा के, लेकिन कौन सा पावर इंक्रीज़ करेंगे, जो सबसे बड़ा पावर है। याद करो मैंने 200 को नहीं अपनाया था उस वक्त स्कोर गवा के, मैंने 400 को इंक्रीज़ किया था, यूज़ किया था स्कोर गवा कर, ठीक है। तो क्यों ना ऐसा करें कि इस अरे को हम सॉर्ट ही कर लें असेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। और जो सबसे बड़ा पावर है वो लास्ट लास्ट में होगा, उस जब बढ़ाने की बारी आएगी पावर से, जब पावर बढ़ाने की बारी आएगी तो हम लास्ट वाले से बढ़ा लेंगे पावर को, ठीक है। और जब पावर गंवाने की बारी आएगी तो यहाँ स्टार्टिंग वाले से गंवा लेंगे, क्योंकि मैं तो यही चाहूँगा ना, मैं तो लालची हूँ, I am greedy. जब भी मुझे पावर लूज़ करने की बारी आएगी तो मैं सबसे कम वाला चुनूँगा और मैं स्कोर बढ़ा लूँगा, और जब पावर गेन करने की बारी आएगी तो मैं सबसे बड़ा वाला चुनूँगा और अपना स्कोर माइनस वन करके सबसे बड़ा वाला पावर चुनूँगा, ठीक है। यहाँ तक I hope आपको क्लियर हुआ हो। तो अब एक काम करते हैं, हमने जो जो सीखा वो हम यहाँ पर लिखते हैं। सबसे पहला कि भाई मैं अरे को सॉर्ट कर दूंगा, ठीक है, ताकि ग्रीडीली अगर मुझे, मैं ग्रीडी रहना चाह रहा हूँ, मुझे पावर जब बढ़ाने की बारी आएगी मैं सबसे बड़ा वाला पावर चुनूंगा राइट साइड से, ठीक है। यहाँ पर एक पॉइंटर लगा लूँगा, मैं सबसे बड़ा वाला पावर इंक्रीज़ करूँगा, यहाँ पर आई पॉइंटर लगा देता हूँ, ठीक है। जब सब, जब, जब पावर लूज़ करने की बारी आएगी, so that I can increase my score by one, I will choose the power which is at ith index, है ना, आईथ वाले पॉइंटर पे। और जब पावर लूज कर, गेन करने की बारी आएगी अपने स्कोर को माइनस वन करके, तो मैं सबसे बड़ा वाला पावर चुनूंगा, that is the power which is at jth index. चलो ठीक है, सॉर्ट कर लिया। दूसरा, आईथ इंडेक्स पे, आईथ इंडेक्स से स्कोर प्लस प्लस करेंगे, पावर गवा कर, है ना। लेकिन कब, जब आपका पावर जो है it should be greater than या तो equal to tokens of I. Obvious सी बात है, आपका पावर कम से कम इतना तो होना चाहिए ना tokens आई के बारे में, तभी तो आप पावर गंवा सकोगे और स्कोर को बढ़ा सकोगे, ठीक है। और जेथ इंडेक्स से पावर को इंक्रीज करेंगे स्कोर गवाकर, ठीक है, स्कोर गवाकर। बट कब, कब स्कोर गवा सकते हो, if your score is greater than और इक्वल टू वन, राइट, तभी तो कर सकते हो।
ठीक है, मतलब पहला वाला क्या है, अगर आपका power greater than equal to tokens of I है तब आप ऑब्वियस है ये करो, पावर को, स्कोर को बढ़ा लो। अगर आपका score greater than equal to one है, मतलब अगर पहला वाला कंडीशन नहीं है तो दूसरे वाले पे आएंगे। दूसरे वाले पे हम क्या कर रहे हैं, अगर score greater than equal to one है तो भाई पावर को इंक्रीज कर लो, ठीक है। और अगर इन दोनों में से कोई नहीं है तो कहानी ख़त्म, आप आगे कुछ नहीं कर सकते, आप चुपचाप रिटर्न कर लो जितना आपने अपना मैक्स स्कोर निकाल के रखा है अपने हिस्ट्री में, ठीक है। यही तीन चीज़ आपको करना था, ठीक है। क्वेश्चन पढ़ोगे तो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लगेगा, लेकिन उसको ब्रेक करके अच्छे से समझोगे ना तब बहुत ईजी है ये क्वेश्चन। एंड जनरली Google के क्वेश्चन ऐसे ही होते हैं, you have to understand and break the question, ठीक है। जितने आप, जितना भी आसान बना सको क्वेश्चन को, वही आपका स्किल है। And they test this also in the, in the Google interview, ठीक है। तो एकदम सेम कहानी, ये तो तीन स्टोरी मैंने लिखी है ना, एकदम सेम कहानी मैं करूँगा और सेम मैं यहाँ सिखाऊंगा भी, कोड करते वक्त सेम चीज़ बताऊंगा, सेम एग्जाम्पल, ठीक है। And let's see if are able to solve the question. चलो कोडिंग स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन एक बार देख लेते हैं। क्वेश्चन अच्छा है, बस इसका explanation है ना थोड़ा, ये जो प्रॉब्लम डिस्क्रिप्शन है ना काफ़ी कंफ्यूजिंग लगता है बहुत लोगों को, and it is indeed very confusing. But आपको इसको ब्रेक ब्रेक करके समझो। आपके पास पावर है, आपके पास initial score ज़ीरो है और टोकन दे रखा है, that's it, ठीक है। अब आपको बोल रहा है कि आप दो चीज़ कर सकते हो। करंट आपका जो पावर है, अगर कम से कम वो आप टोकन आई के बराबर या ये तो बड़ा है उससे, तब आप टोकन आई पावर गवा कर, देखो लूज़ कर रहे हैं, गवा कर अपने स्कोर को बढ़ा सकते हो वन से। दूसरा चीज़ क्या अलाउ किया है, अगर आपका करंट स्कोर कम से कम वन या उससे ज़्यादा है, एटलीस्ट और वन, तो आप क्या करोगे, आप टोकन आई पावर, आप पावर गेन कर लो, लेकिन स्कोर गंवाना पड़ेगा by one, losing one score, ठीक है, ठीक है। ईच टोकन में भी प्लेड एट वंस, और हर एक टोकन को आपको बस एक ही बार चला सकते हो भाई, एक ही बार यूज़ कर सकते हो, ठीक है, और किसी भी ऑर्डर में। बट हमने डिसाइड किया कि हम सॉर्ट कर लेंगे हमारे फ़ायदे के लिए, ठीक है। और ज़रूरी नहीं कि आप सारे टोकन को प्ले करो, ये भी बोल रहा है क्वेश्चन में। आपको सबसे बड़ा पॉसिबल स्कोर रिटर्न करना है, ठीक है। तो हम तो भाई greedy खेलेंगे यहाँ पर, स्कोर को मैक्सिमाइज करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। यही एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले। तो चलो इसका कोड करते हैं, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मैंने क्या बोला, सबसे पहले तो वही है पुरानी प्रथा, tokens dot size N निकाल लिया, इंट मैक्स स्कोर को अभी ज़ीरो मान लेते हैं। उसने दे रखा कि भाई आपका स्कोर ज़ीरो है इनिशियली, है ना।
ठीक है, और आपको पावर दे रखा है कि भाई आपका पावर ये है, ठीक है। और मैंने क्या बोला था कि मैं दो पॉइंटर लूँगा, int I is equal to जो ज़ीरो पे होगा स्टार्टिंग पे और जे जो लास्ट में होगा। लेकिन मैंने उससे पहले क्या बोला कि भाई सॉर्ट कर लेना इनपुट को, सॉर्ट द tokens, है ना। क्यों? क्योंकि स्टार्टिंग वाले छोटे होंगे और लास्ट वाले बड़े होंगे, तो हम अपना greedy वाला खेल खेल सकते हैं। तो सॉर्ट कर लेते हैं, tokens एंड tokens, ठीक है, ये हमने सॉर्ट कर लिया। While J, I is less, less than equal to J, ठीक है। अब देखो मैंने क्या कहा था कि अगर आपके, सबसे पहले तो मैं वही करूँगा भाई, मुझे पावर गवा के अपना स्कोर बढ़ाना है, ठीक है। करंट आपका स्कोर क्या है, करंट स्कोर है ज़ीरो, ठीक है। मुझे अपना स्कोर बढ़ाना है, तो स्कोर कब बढ़ा सकते थे, जब पावर जो है वो greater than equal to tokens of I होना चाहिए, राइट। अगर ऐसा है तो पावर को गवा दो, ये पावर को गवा दिया, पावर को मैंने गवा दिया, लेकिन गंवाने के बाद क्या मिलता था, score plus plus, right. Score plus plus हो गया, plus is equal to one लिख देते हैं, ज़्यादा अच्छा लगता है ऐसे, ठीक है। ये भी हो गया। अब हमने टोकन आई को तो यूज़ कर लिया भाई, आई प्लस प्लस कर दो, ठीक है। और एक और चीज़ मैंने क्या बोला था, हर बार मैक्स स्कोर को अपडेट कर लो। हो सकता है ये आपका मैक्स स्कोर हो, max of max score and score, जो आपको अभी करंट स्कोर है आपका, ठीक है। अगर ऐसा नहीं है, मतलब आपके पास पावर नहीं है इतना, तो मैंने क्या बोला था, आप पावर गेन कर सकते हो, लेकिन कब कर सकते हो, जब आपका स्कोर जो है greater than equal to one हो, ठीक है, greater than equal to one हो, तो हम क्या करेंगे, पावर को प्लस करेंगे tokens ऑफ जे से, याद करो राइट साइड में बड़ा होता था तो उससे बढ़ा लेंगे, और स्कोर में ना माइनस हो जाएगा वन से, ठीक है। और टोकन जे मेरा यूज़ हो चुका तो टोकन को माइनस माइनस कर दो, ठीक है, ओके। और ऐसा अगर नहीं है, अगर ऐसा भी नहीं है तो भाई रिटर्न हो जाओ, कुछ नहीं कर सकते, अब तक जितना निकाले हो मैक्स स्कोर वही रिटर्न कर दो, ठीक है। ये हमारा लूप ख़त्म हो जाएगा जब भी ये कंडीशन मीट होगा, ठीक है। और यहाँ से मैं रिटर्न कर दूँगा मैक्स स्कोर, ठीक है। इसको मैं एक बार रन करके देखता हूँ, ठीक है। सारे test cases तो पास हो गए हैं, सबमिट करके देखते हैं, कुछ मिस तो नहीं कर दिया हमने। Great, we have solve this question, okay. And I hope आपको समझ में आया हो। ये हमारे greedy playlist का पहला क्वेश्चन था। कोई भी डाउट हो leave that in the comments, comment section, I will try to help you out. See you guys in next video, thank you.